Hello friends, welcome to WinTrader trading system. आज फिर से मैं आप ही के साथ हमारी सॉफ्टवेयर की लाइव परफॉर्मेंस शेयर करने जा रही हूँ। 24 जून के दिन इक्विटी मार्केट में हमारे सॉफ्टवेयर में क्या परफॉर्मेंस दिया है, कितना कमाई इसके अंदर हुई है, कितना सिग्नल जनरेट हुआ है, ये सब हम ये लाइव वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। ओके, यहाँ पे देखिए मैंने टीसीएस का फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम के साथ मैंने यहाँ पे ओपन किया है। सब में मैंने फ्यूचर का चार्ट सेट किया है। ये टाइम फ्रेम में मैंने पहले भी मेरे वीडियो के अंदर बताया था, इंट्राडे में पाँच और पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में काम आते हैं और थर्टी एच वन एच फोर ये सब शॉर्ट टर्म के लिए और D one W one M N ये लॉन्ग टर्म के लिए काम आते हैं। ये एम वन जो है स्कैल्पिंग ट्रेडर्स के छोटे छोटे प्रॉफिट के अंदर एग्जिट करने का है, तो ज़्यादातर इसके अंदर बहुत जल्दी मोमेंट आते हैं। ओके, आ, ये ग्रीन कलर की अप एरो दिख रहा है, ये बाय सिग्नल है और रेड कलर की डाउन एरो सेल सिग्नल है। जब भी सिग्नल आते हैं तो आपको ये ऐसे अलर्ट मिलेगा, उसके अंदर आपको लिखे हुए मिलेगा क्या रेट पे बाय करना चाहिए, क्या रेट पे सेल करना चाहिए। टाइम फ्रेम के साथ आपको इसके अंदर बताएगा, उसका टाइमिंग सब कुछ इसके अंदर मेंशन होगा। मार्केट वॉच में जो कुछ भी एडेड है उसी का अलर्ट इसके अंदर आपको आते रहते हैं। उसके अलावा इनकेस आपने अलर्ट क्लोज कर दिया तो भी उसका एंट्री प्राइस ऊपर होगा, उसी का टाइमिंग और उसी का डेट भी होगा, उसके हिसाब से कितना कमाई हुई है, प्रॉफिट और लॉस और कितना टारगेट अचीव हो चुका है, उसी का पहला टारगेट, दूसरा टारगेट और तीसरा टारगेट और उसी का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी ऊपर नीचे मेंशन किया। लेटेस्ट कॉल आते हैं तो उसका सब कुछ ऊपर नीचे मेंशन होगा। जब भी सिग्नल आते हैं सबसे पहले हमको कंफर्मेशन चेक करना है। वो तो पहले वीडियो में मैंने बताया था, हमारे सॉफ्टवेयर के हिसाब से तीन कंफर्मेशन चेक करना है। पहला कंफर्मेशन है ऊपर वाले कैंडल की कलर। यहाँ पे देखिए ये बाय सिग्नल, ये बाय सिग्नल आया था सुबह, ये वाइट डॉट डॉट लाइन दिख रहा है ना, ये यहाँ से मार्केट का आज का ओपनिंग हुआ है। तो जब भी सिग्नल सुबह हुई है, नाइन ट्वेंटी के दिन सुबह आए थे, तो सबसे पहले देखिए उसका ऊपर वाला कैंडल ग्रीन था और नीचे वाला बार की कलर भी ग्रीन था और यहाँ पे प्राइस एंड बाय जोन भी था, तो ये सिग्नल कंफर्म था। आ, उसके अलावा सेल सिग्नल है तो भी ऐसा ही चेक करना है, नीचे वाली बार की कलर रेड हो, सॉरी नीचे वाले कैंडल की कलर रेड हो, नीचे वाली बार की कलर रेड हो और यहाँ पे प्राइस एंड सेल्स ऑन हो, तो ही आपको एंटर करना है। ओके, तो यहाँ पे जब भी सिग्नल आए थे तब कंफर्म सिग्नल था, सब कंफर्म हो चुका था, तो ये हमको एंटर कर सकते थे। तो ये एंटर करके ऊपर काफ़ी हद तक ऊपर गई है, तो तीनों टारगेट अचीव हो चुका है हमारा।
अगर इनकेस सिग्नल छोड़ने, फॉर एग्जांपल इनकेस ये सिग्नल एंटर करके फिर से तीनों टारगेट अच्छे कुछ होने के बाद भी काफ, काफ़ी हद तक ऊपर जा रहे तो यहाँ पे री एंट्री देगा। तो यहाँ पे री एंट्री दिया नहीं है क्योंकि मा, मार्केट अभी थोड़ा भी ऊपर जा रही है, ऊपर साइड वे भी है, तो भी और ऊपर जाएगा तो यहाँ पे री एंट्री देगा मार्केट ने। ओके, उसके अलावा ये जो लाइन ट्रेंड लाइन होता है, ये ट्रेंड लाइन में ये रेड कलर और ये येलो कलर के स्टार दिख रहे हैं, ये रेसिस्टेंस सपोर्ट लेवल है। अगर मार्केट ये रेसिस्टेंस ये ये के कैंडल के ऊपर रख के रेट मिलेगा, ये रेसिस्टेंस लेवल तोड़ के जाएगा तो ऊपर जाएगा, सपोर्ट लेवल तोड़ेगा तो नीचे जाएगा। एक्सपर्ट ट्रेडर्स को क्या क्या कहते हैं कि सिग्नल की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उन लोग को ये कैंडल के मोमेंट देख के भी उनको पता चल सकता है मार्केट किस तरफ जा रही है। अभी ये देख के आपको पता चलता है मार्केट की मूवमेंट किस तरफ है, क्योंकि मार्केट ऊपर ही जा रही है, बुलिश है हर जगह। ओके, ये टीसीएस का है। उसके अलावा यहाँ पे मैंने टाटा पावर का भी चार्ट ओपन करके रखा है। यहाँ पे देखिए टाटा पावर के अंदर आ, ये वाइट डॉट डॉट इधर यहाँ से मार्केट ओपनिंग हुआ है। ये कल की सिग्नल की कंटिन्यूएशन यहाँ पे जा रहा है, क्योंकि कल लगभग एक बजे, एक, एक बज के पंद्रह मिनट के बाद यहाँ पे एक सिग्नल आई थी, वो सेल सिग्नल था, काफ़ी तक नीचे गई, उसी की कंटिन्यूएशन ही आज जा रहा है। इसके लिए री एंट्री दिया है, लगभग सुबह भी री एंट्री दिया, अभी भी थोड़ी देर पहले लगभग 11:40 को भी एक री एंट्री दिया है। यहाँ पे आप कॉर्नर में दिख रहा है ना, उसका एंट्री प्राइस और उसी का टारगेट भी ऊपर लिखा है, नीचे लिखा है। ओके, उसके, उसके पहले, पहले का दिन एक बाय सिग्नल आया था, एक बाय सिग्नल वो कंफर्म नहीं था। क्यों कंफर्म नहीं था? ये बार चार्ट, ये चार्ट दिख रहा है तो ये बार चार्ट है, इसमें ग्रीन कैंडल और रेड के, ग्रीन कलर और रेड कलर के अलावा जो भी कैंडल दिखते हैं वो साइड में मार्केट है। यहाँ पे देखिए ये सिग्नल आया था, कंफर्म नहीं था। सुबह नीचे वाली, आ, नीचे वाली बार की कलर देखिए रेड कलर था। उसके बाद मार्केट काफ़ी काफ़ी हद तक ऊपर गया है। आ, उसके बाद ये, ये ट्रेड लेने लायक नहीं था, क्योंकि क्या होता है सर, आ, इसके अंदर देखिए सर पूरा साइडवे मार्केट जा रहा है, तो इसमें ग्रीन और रेड कलर के कैंडल के अलावा जो भी कैंडल दिखते हैं सब साइडवे मार्केट है। ये वाला हमको नहीं लेना चाहिए था क्योंकि ये सब साइडवे मार्केट जा रहा है, इसके लिए यहाँ पे रिस्की रहता है। ओके, यहाँ पर री एंट्री, उसके अलावा हम लोग एक चार्ट और देखते हैं, रिलायंस का चार्ट। रिलायंस में देखिए, रिलायंस में भी मैंने फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम सेट किया है। वो आ, कल एक लगभग डेढ़ ढाई बजे के अंदर, ढाई बजे के अंदर एक सिग्नल हुआ है, एक सेल सिग्नल आया था, वो काफ़ी हद तक कल नीचे गए थे, उसके बाद उसी का कंटिन्यूएशन आज आ रहा है, तो आज मार्केट नीचे ही है। काफ़ी हद तक इसके अंदर कमाई हुई है हमारी, तीनों टारगेट ऑलरेडी अचीव हो चुका है हमारा। उसके अलावा मार्केट ने इसके लिए री एंट्री दिया है सॉफ्टवेयर ने। ओके, उसके अलावा हम लोग बी पी सी एल का भी चार्ट मैंने ओपन करके रखा है, इसमें भी सेम टू सेम ऐसा है। कल लगभग ढाई बजे के अंदर एक सेल सिग्नल आए थे, उसी का नीचे गई है और उसी का कंटिन्यूएशन ही आज जा रहा है। लगभग 11:45 के अंदर दोबारा री एंट्री दिया है, दोबारा री एंट्री देकर मार्केट काफ़ी हद तक नीचे गई है, तो हमारा का, काफ़ी प्रॉफिट कमाई इसके अंदर हुई है। और यहाँ पे देखिए भारती एयरटेल, भारती एयरटेल का मैंने चार्ट ऑलरेडी ओपन किया है, तो इसमें भी देखिए सेल सिग्नल आया था लगभग कल ढाई बजे के अंदर आया था, उसके ऊपर टाइमिंग आपको दिख रहा है ना, काफ़ी हद तक नीचे गई, उसी का कंटिन्यूएशन आज चालू है। यहाँ पे री एंट्री दिया है सॉफ्टवेयर ने, देखिए 11:50 के अंदर सॉफ्टवेयर ने एक री एंट्री दिया है। काफ़ी हद तक मार्केट नीचे गई, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर चढ़ गई, फिर नीचे गई है। ओके, तभी मार्केट सब भी यहाँ पे ट्रेंड दिख रहा है ना सर, ट्रेंड, क्योंकि हमको ये ट्रेंड देख के भी मालूम चलता है मार्केट किस कंडीशन में है, सब टाइम फ्रेम का ट्रेंड ही यहाँ पे दिखाते हैं। तो काफ़ी सब में बियरिश चल, खाली एक में साइड वे, तो मार्केट नीचे ही है। ओके, आ, उसके अलावा मैंने पीएनबी का चार्ट यहाँ पे ओपन किया है। पीएनबी में देखिए कल आज आज इसमें अंदर सिग्नल आया था, क्योंकि आज दो सिग्नल आया था, तो एक बाय सिग्नल, ये बाय सिग्नल कंफर्म नहीं था। क्यों कंफर्म नहीं था? नीचे वाले कैंडल के ऊपर वाली कैंडल तो ग्रीन था, पर नीचे वाली बार की कलर ग्रीन नहीं है, रेड है। यहाँ पे प्राइस इन सेल्स ऑन भी है, तो हमको ये वाला सिग्नल लेना नहीं है, फॉल्स सिग्नल है। तो उसके बाद लगभग टेन फिफ्टीन के अंदर एक सिग्नल आए थे, सेल सिग्नल, ये कंफर्म था। क्यों कंफर्म था? नीचे वाली कैंडल, नीचे वाला कैंडल की कलर रेड था, नीचे वाली बार की कलर रेड था, यहाँ पे प्राइस इन सेल्स ऑन भी था। तो ये काफ़ी हद तक नीचे गई है, तो हमारा टारगेट अचीव ऑलरेडी हो चुका है तीनों। ओके, आ, उसके अलावा यहाँ पे मैंने एल एन टी का चार्ट ऑलरेडी ओपन करके रखा है। एल एन टी का, ये एल एन टी का चार्ट है। इसमें आज सुबह लगभग नाइन ट्वेंटी फाइव के अंदर एक बाय सिग्नल आया था, तो इसमें काफ़ी हद तक ऊपर गया, काफ़ी हद तक ऊपर गए कि हमको तीनों टारगेट हमारी ऑलरेडी अचीव हो चुका है। और अभी उसके बाद साइड वे जा रहे हैं। तो मैंने पहले भी आपको बताए थे, अगर सिग्नल देने के बाद अगर मार्केट साइड वे जा रहा था, हमको वो सॉफ्टवेयर वहाँ पे एक्सिट करने का एक मौका दे रही है। तो यहाँ पे देखिए साइड वे था, तो मार्केट साइड वे थी, यहाँ पे एक्सिट कर सकते थे, पर तो उसके बाद भी अगर मार्केट अभी भी ऊपर ही जा रही है, यहाँ पे देखिए मार्केट ऊपर ही जा रही है, यहाँ पे भी उसका ट्रेंड भी बदलते हैं। तो हम लोग मार्केट नीचे जा रहे थे, यहाँ पे ट्रेंड भी चेंज होगा, हमको पता चलेगा मार्केट कौन सी मोड में है।
उसके अलावा हमारे सॉफ्टवेयर की एक और फैसिलिटी है scanner, win WinTrader 1.2 scanner, latest scanner है 1.2। इसमें क्या फैसिलिटी, तो इसमें एक एडवांटेज है, ये मार्केट वॉच की जगह, ये मार्केट वॉच में जो कुछ भी एडेड है, मतलब एट ए टाइम 75 स्क्रिप्ट ऐड कर सकते हो, वो सब कुछ इसके अंदर दिखेगा। मतलब कलर आइडेंटिफिकेशन के साथ आपको मिलेगा, क्या बाई है क्या सेल है वो इसमें आपको पता चलेगा। ये कॉर्नर में एक एरो दिख रहा है, तो वो एरो क्लिक करने से आपको डायरेक्टली चार्ट ओपन होता है। जो इक्विटी में ट्रेडिंग करने वाले लोगों को डायरेक्टली इसके अंदर स्क्रिप्ट ऐड करके रखेगा तो आपको जिसी में सिग्नल आए तो इसी में पता चलेगा। तो डायरेक्टली एरो क्लिक करने से चार्ट भी ओपन होता है, वहां पे आपको चेक करके ट्रेडिंग भी ले सकते हो, तो आपको आसानी होगी इसके अंदर। उसके अलावा ये लाइव मार्केट में आपको डेमो देखना चाहते हैं तो मेरा यहाँ पे नंबर ऑलरेडी डिस्प्ले हो रहा है 81390 39994, ये मेरा WhatsApp नंबर भी है, इसी में कॉल कीजिए, मैं आपको डेमो, लाइव डेमो दिखा सकती हूँ। Okay, thank you.